नमस्कार किसान भाइयों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं बहुत ही बढ़िया होंगे। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे mentha में खरपतवार को कैसे नियंत्रित करें। काफ़ी किसान भाई कमेंट्स कर रहे हैं कि हमारी मेंथा की फसल में जो खरपतवार है वो बहुत ज़्यादा है, लेकिन हम उनकी निराई गुड़ाई करते हैं, जुताई करते हैं, परंतु वो पीछे से दोबारा तुरंत तैयार हो जाते हैं, जैसे कि मोथा खरपतवार। तो ऐसी कंडीशन में हमें जो खरपतवार नाशक है वो किस प्रकार से लगानी चाहिए, कितने दिन की फसल पर लगानी चाहिए, खरपतवार की डोज है वो क्या रखनी चाहिए, और जो हम खरपतवार का प्रयोग करेंगे ये हमारी फसल में कौन-कौन सी घास को सुखाएगा या कौन-कौन सी खरपतवार को मारेगा, दवा की डोज कितनी लेनी चाहिए, स्प्रे किस प्रकार से करना चाहिए, और जो हम खरपतवार लगा रहे हैं ये हमारी फसल से खरपतवार को कितने समय में सुखा देगा। तो किसान भाइयों, आपको इसके बारे में पूरी जानकारी दी जाएगी, तो आप वीडियो को पूरा देखें, अंत तक देखें, ताकि आपको सही जानकारी प्राप्त हो सके। और जो किसान भाई चैनल पर पहली बार आए उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास वाली घंटी को भी दबा दें, ताकि हमारे आने वाले ऐसे ही नए वीडियो आपको सबसे पहले प्राप्त होते रहें। किसान भाई, अक्सर देखा जाता है कि मेंथा की जो फसल होती है उसमें जो खरपतवार होते हैं बहुत ज़्यादा जमते हैं, क्योंकि हम मेंथे की फसल को नमी में पानी देते हैं, जल्दी से जल्दी पानी लगाते हैं। इस समय जो खरपतवार होते हैं वो बहुत ज़्यादा जमते हैं और एकदम से ग्रो होते हैं और एकदम से तैयार हो जाते हैं। हम फसल की निराई गुड़ाई करते हैं, परंतु खरपतवार को पूरी तरीके से नियंत्रित नहीं कर पाते हैं, क्योंकि कुछ खरपतवार बहुत ज़्यादा जिद्दी होते हैं। तो ऐसी कंडीशन में किसान भाइयों हम काफ़ी परेशान हो जाते हैं और हमारा दिमाग केवल एक काम करता है कि इस समय आपको किसी दवा का प्रयोग करना चाहिए और दवा हमें ऐसी मिल जाए जो हमारी फसल में काम भी करे और हमारी फसल को कोई नुकसान भी ना दे। किसान भाइयों किसान भाइयों सबसे पहले मैं आपको खरपतवारों के नाम बता देता हूँ कि आपकी फसल में कौन-कौन से खरपतवार हैं और कौन-कौन से खरपतवार को यह दवा मार सकती है। तो जैसे कि भाई आपकी फसल में मोथा खरपतवार है, सबसे जिद्दी खरपतवार होता है। दूसरा, आपकी फसल में दूब घास है, मकड़ा घास है, चंबल घास है, या किसी भी प्रकार का धान है, जई है, गेहूं है, या मंडोसी जो घास होती है ये पर जमी आई है, अर्थात किसी भी प्रकार की सक्रिय पत्ती की घास है। तो किसान भाई, मैं आपको दो तरह की दवाई बताऊंगा। यदि आपकी फसल में मोथा खरपतवार है और अन्य सभी प्रकार के खरपतवार हैं तो आपको कौन सी दवा लगानी चाहिए। यदि आपकी फसल में मोथा खरपतवार नहीं है तो आपको कौन सी दवा लगानी चाहिए। दो तरीके से मैं आपको दवा बताऊंगा, तो आप ध्यान से सुने, वीडियो को पूरा देखें, ताकि आप कोई गलती ना कर पाएंगे किसान भाइयों। तो सबसे पहले किसान भाई मैं आपको बताऊंगा, जब आपकी फसल में मोथा खरपतवार भी है और अन्य सभी प्रकार की खरपतवार हैं, तो हम सभी खरपतवार को कैसे नियंत्रित कर सकते हैं। तो इसके लिए किसान भाई जो आपको दवाइयाँ मार्केट से लेकर आनी है, एक बासप कंपनी का आता है बासाग्रान के नाम से, ये आपको 800 एम एल की एक बोतल आती है। तो ये आपको एक एकड़ के लिए लेकर आनी है, एक बोतल 800 एम एल वाली। इसके साथ किसान भाई आपको मिलानी है एजिल, जो अदामा कंपनी का agil Herbicide आता है, ये आपको मिलाना है इसके अंदर। एजिल यदि हर्बिसाइड की बात करें हम, तो ये आपको यदि आपकी खरपतवार छोटे हैं तो आप 250 एम एल ले सकते हैं। यदि आपके जो खरपतवार हैं सक्रिय पत्ती वाले वो थोड़े बड़े हो गए हैं तो आपको 300 एम एल प्रति एकड़ लेनी है किसान भाइयों। किसान भाई, ये दोनों खरपतवार आपको मार्केट से लेकर आने हैं और दोनों को लाने के बाद में आप इनका जो घोल है वो दोनों का अलग अलग तैयार करना है किसान भाइयों।
जो आपकी basagran है ये आपको अलग घोलनी है, जो आपकी agil Herbicide है ये आपको अलग घोलनी है, यानी दोनों को एक एक लीटर पानी में घोल सकते हैं। और दोनों को अलग अलग घोल बनाने के बाद किसान भाई आप इसे मिला सकते हैं। और मिलाने के बाद में आपको लगभग छः से सात टंकी पानी, यानी लगभग 120 से 150 लीटर पानी में आप अपनी फसल में स्प्रे कर दें। स्प्रे लगभग 10-11 बजे के बाद कर दें। शाम के समय में भी स्प्रे ना करें ताकि ओस ना पड़े। तो आप इसका स्प्रे जो करें लगभग 10-11 बजे के बाद कर देंगे किसान भाइयों, ताकि इसे अच्छे से धूप मिल जाए। स्प्रे करते समय एक बात का विशेष ध्यान रखें, जिस समय भी आप स्प्रे करें पहले आप अपनी फसल को पानी लगा लें, यानी पर्याप्त मात्रा में नमी होनी चाहिए उसके अंदर। यदि नमी नहीं है तो आप इसका प्रयोग बिल्कुल ना करें, यदि नमी है तो ही आप इसका प्रयोग कर सकते हैं किसान भाई। यदि नमी नहीं है तो आप पहले सिंचाई कर लें, सिंचाई के बाद आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। और इसका प्रयोग करने के बाद किसान भाइयों, आपकी जो फसल है उसके अंदर जो खरपतवार हैं वो लगभग आठ से दस दिन में पूरी तरीके से सूख जाएंगे, पीले पड़ जाएंगे। और जब आप उसकी सिंचाई करेंगे, सिंचाई थोड़ी लेट करनी है, जो आप स्प्रे कर रहे हैं उसके बाद जो आप सिंचाई करेंगे स्प्रे करने के बाद में, वो आपको थोड़ी सी लेट करनी है, यानी सुखा कर करनी है अच्छे तरीके से। इस समय जब आप उसे पानी देंगे उसके बाद में जो आपके खरपतवार हैं कुछ तो पानी से पहले सूख जाएंगे और कुछ पानी देने के तुरंत बाद सूख जाएंगे किसान भाइयों। तो इस प्रकार से ये दवा हमारी काम करेगी किसान भाइयों। अर्थात आठ से बारह दिन के अंदर अंदर हमारी जो घास है, खरपतवार खेत के अंदर है, उसे पूरी तरीके से सुखा देगी किसान भाइयों। अब किसान भाई हम बात कर लेते हैं जब हमारी फसल के अंदर मोथा खरपतवार नहीं है और अन्य सभी प्रकार की सक्रिय पत्ती वाली घासें हैं, जैसे मकड़ा है, दूब है, जई है, गेहूं है, मंडूसी है आदि घासें हैं। तो इसके लिए किसान आपको जो लेनी है ये ले लिए agil Herbicide. यदि हम इसकी डोज की बात करें तो आपको 300 सौ एम एल प्रति एकड़ लेनी है किसान भाइयों। ये आपको लेनी है। इसे लेने के बाद में किसान भाइयों आपको लगभग 150 लीटर पानी में स्प्रे करना है। स्प्रे करते समय एक बात का विशेष ध्यान रखना है कि जब आपके खेत में नमी हो उसी समय आपको इसका स्प्रे करना चाहिए किसान भाइयों। स्प्रे करने के आठ से दस दिन के बाद आप देखेंगे कि आपकी जो फसल है उसके अंदर जो खरपतवार है वो अच्छे तरीके से सूख जाएंगे किसान भाइयों, और आपकी फसल एकदम स्वस्थ रहेगी, तंदुरुस्त रहेगी। अब किसान भाई हम बात कर लेते हैं कि इस दवा का हमारी फसल पर कोई प्रभाव तो नहीं पड़ेगा। तो किसान भाई आपकी फसल पर इन दोनों दवाओं का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा किसान भाइयों, परंतु आपको नमी का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। दवा का जो प्रयोग करना है वो नमी में करना है, आपके खेत में पर्याप्त नमी होनी चाहिए किसान भाई। यदि किसान भाई आपको मेंथा की फसल से संबंधित या किसी अन्य फसल से संबंधित कोई भी जानकारी चाहिए तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं, मैं आपको जवाब देने की तुरंत कोशिश करूंगा। यदि किसान भाई मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी, वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, अधिक से अधिक शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।